नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel learn to earn by A K R. So friends, today would be discussing about Symphony के बारे में फ्रेंड, बिकॉज कंपनी की तरफ से तीन बड़े अनाउंसमेंट आए, एक तो बायबैक को लेकर के, दूसरा dividend को लेकर के, तीसरा जो था कंपनी की तरफ से इंपॉर्टेंट अपडेट रिजल्ट को लेकर आया। तो तीन बड़े अनाउंसमेंट आज हुआ है और उस कारण से देख सकते हैं शेयर में अच्छी खासी तेजी देखने को मिली है, बीस परसेंट का भारी भरकम उछाल देखने को मिल रहा है आज के दिन में। तो चलिए चेक करेंगे बायबैक को लेकर के, dividend को लेकर के रिजल्ट कैसा है, सभी चीजों को चेक करते हैं वन बाय वन। तो फ्रेंड सबसे पहला चीज, कंपनी ने रिजल्ट का अनाउंसमेंट किया है। दूसरा फर्स्ट इंटरिम dividend का अनाउंसमेंट किया है, एक रुपए प्रति शेयर का कंपनी ने dividend अनाउंस किया है। यहाँ पर तीसरा, तीसरा buyback अनाउंसमेंट, जहां पर देख सकते हैं buyback जो रहता है यहाँ पर कंपनी करने वाली है। buyback का जो, आ, कितनी क्वांटिटीज प्रपोजल फॉर buyback कितना है, तो two lakh eighty five thousand six hundred share का जो रहता है यहाँ पर buyback हो रहा है। buyback का जो प्राइस फिक्स किया गया है बहुत ही प्रीमियम है, देख सकते हैं टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, पच्चीस सौ प्रति शेयर में कंपनी जो रहता है इस शेयर को रिपर्चेस करने वाली है। एंड यहाँ पर buyback का जो साइज जो फिक्स किया गया है वो देख सकते हैं, बताया जा रहा है सेवेंटी वन करोड़ फोर्टी लैक्स का यहाँ पर buyback का साइज बताया जा रहा है। ये होगा कैसे, प्रोसेस है इसका टेंडर ऑफर के थ्रू किया जाएगा। एंड फ्रेंड एक और इंपॉर्टेंट अपडेट है, यहाँ पर कंपनी का कहना है कि रिमेनिंग जो अपडेट जो रहता है, जैसे कि पब्लिक अनाउंसमेंट फिर से करेगी company, and the letter of offer set, set करेगी, प्रोसेस टाइमलाइन जितना कुछ का भी अपडेट रहता है, uh, जो रिक्वेस्टेड डिटेल्स रहते हैं सब कुछ रिलीज करेगी in due course of time. तो जो रिमेनिंग अपडेट रहता है एंड टेंडर रेशियो कब ओपन होगा, buyback कब क्लोज होगा, सब कुछ रहता है इन फ्यूचर अभी अपडेट करेगी। जैसे अपडेट करेगी मैं आपको जरूर अपडेट करूंगा। सो फ्रेंड आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं कंपनी का रिजल्ट कैसा आया है। तो फ्रेंड रिजल्ट आपके सामने में है, जो भी नंबर डिस्कस करेंगे वो रहेगा करोड़ में। एंड कंपैरिजन जो होगा ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस में, ये आपका लास्ट ईयर का रिजल्ट है, कंपनी ने आज रिजल्ट अनाउंस किया, ये आपका प्रीवियस क्वार्टर का रिजल्ट है, मार्च क्वार्टर का। इनकम को चेक करेंगे फ्रेंड तो देख सकते हैं इनकम अभी आया है 540 का, लास्ट ईयर था 318, 318। देख सकते हैं साल दर साल में सेवेंटी सिक्स, छिहत्तर परसेंट का रेवेन्यू में जंप है। एंड क्वार्टरली बेसिस में भी देख सकते हैं 341 से बढ़कर के 542, तो ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस दोनों में कंपनी के इनकम में जंप देखने को मिला। सिमिलरली रेवेन्यू को भी आप चेक कर सकते हैं, वहां भी लगभग सेवेंटी सिक्स परसेंट का साल दर साल में जंप देखने को मिल रहा है। अब फ्रेंड इस इनकम को जनरेट करने में कितना खर्च हुआ, तो एक्सपेंस देख सकते हैं 428 का भी है, लास्ट ईयर था 283 एंड प्रीवियस में था 286, यानी एक्सपेंस भी अच्छा खासा कंपनी का बढ़ा है, इंक्रीज किया। इस इनकम को एक्सपेंस से माइनस कीजिए तो आपका आ जाएगा, देख सकते हैं एबिटा आ जाएगा जो कि 112 का अभी है, लास्ट ईयर था मात्र 32 का, तो समझ सकते हैं 32 से बढ़कर के एक सौ, हंड्रेड ट्वेल्व हो गया, लगभग 298 का परसेंट, लगभग 300% का साल दर साल में जंप है। एंड क्वार्टरली बेसिस में देख सकते हैं 58 से बढ़कर के 112 हो गया। तो फ्रेंड रिजल्ट जो रहता है ना अभी तक बहुत शानदार रिजल्ट देखने को मिल रहा है। कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को चेक करेंगे, यहाँ पर प्रॉफिट बिफोर टैक्स बताया जा रहा है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स में टैक्स को माइनस कीजिए, टैक्स एक्सपेंस को, तो टैक्स एक्सपेंस को माइनस करने के बाद कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ रहा है 88 का अभी आया है, लास्ट ईयर था मात्र 24 का, तो 24 से बढ़कर हो गया 88, 270% का जंप कंपनी के प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में देखने को मिला। एंड क्वार्टरली बेसिस में देखिए 48 से बढ़कर के हो गया 88। ईपीएस को चेक करेंगे तो अभी 12.76 का है, लास्ट ईयर था 3.44, साल दर साल में देख सकते हैं मल्टीफोल्ड ईपीएस में जंप है एंड क्वार्टरली बेसिस में देख सकते हैं सेवन पॉइंट जीरो टू से बढ़कर के ईपीएस हो गया ट्वेल्व पॉइंट सेवन सिक्स, यानी कि फ्रेंड इनकम में भी जंप है, कंपनी के नेट प्रॉफिट में भी जंप है, ईयरली क्वार्टरली सभी बेसिस में एंड प्लस ईपीएस में भी जंप है। तो रिजल्ट आपका बहुत शानदार है। प्लस कंपनी ने dividend अनाउंसमेंट किया है, बायबैक अनाउंसमेंट किया है, तो इतने सारे पॉजिटिव ट्रिगर्स है जिस कारण से आज शेयर में लग गया अपर सर्किट। तो एंड फ्रेंड उसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट है बायबैक होता क्या है। तो फ्रेंड बायबैक जो है देख सकते हैं, बायबैक और शेयर रिपर्चेज भी इसे कहा जाता है, is a corporate action in which company buys back its shares from their share holders. खुद के शेयर को कंपनी बाय करती है from the share holders. Generally company buy back shares at a price higher than the current market price, जो प्राइस अभी चल रहा है उसके हायर प्राइस में कंपनी बायबैक करती है। तो फ्रेंड ये है बायबैक, कंपनी बायबैक क्यों लाती है? तो कंपनी रीपर्चेज बायबैक इसलिए करती है when, uh, it want consolidate ownership, अपने ओनरशिप को कंसोलिडेट करना चाहती है, preserve stock price, return stock prices to real, real value, boost financial ratios and reduce the cost of capital. इस कारण से कंपनी बायबैक लाती है। उसके अलावा फ्रेंड कंपनी जब अपने खुद के विजन, अपने ग्रोथ को लेकर के बहुत ही पॉजिटिव रहती है तब भी कंपनी बायबैक लाती है। तो फ्रेंड ये था company tablet regarding Symphony, uh, result, buyback and dividend. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।